क्या हाल होगा दुख है कि आपको मंत्री नहीं बढ़ाया हमें भी तकली पे इस बात कि ऐसे वरिष्ट है और इतनी इनुबवी व्यक्ति को मंत्री नहीं बढ़ाया आप मेरी अगर से आप मेरी अगर से तो निश्चेत रूप सब्सक्राइब आपका जो नंबर आप भी बोला नहीं अगर मैं छेड़ नहीं रहा हूं साथ कि कभी भी आपने भी देखा है अध्यक्षम होते हैं कि विपक्स चरासी बात होती है उसी वेल मा जाता है इस तरह का इस तर तो कभी भी पक्स का देखा ही ना तो इससे लोकसवा जीत सकते इस तरह का आचरन से आप ए सोचरक लोकसवा तक ऐसे हंगावा मचाते रहेंगे इस तरह से एक मुखवंत्री को बने वे सरकार को बने वे बासन पर आ रहा हूं वो बासन आप से जुड़ा हुआ है बासन आप से जुड़ा हुआ है कि सरकार को बने वे डेड़ महीना हो गया अभी आप ERCP बल्ला मचा रहे थे अब बजाओ तालिया मुखवंत्री के लिए करो मुखवंत्री के लिए कि एक मुखवंत्री डेड़ महीने में एर्शिपी का समझोता लागू कर दिया जो आप पांस साल तक नहीं कर पाए अब बजाओ तालिया मानिय सदस्य फिर आपका भी बोलने का नंबर है फिर इडिस्टब होंगे ना चैनलों इसकी किसी के और बोल रहा है शांती पूरस तो यह करेंगे यह बोलेंग यह बोलेंग इधर के करेंगे किर्पया निमों रज्यपाल के विभाशन पर मानियों सदस यह एंटी गैंगेस्टर फोर्स बढ़ा देना डेड़ महिने महीं डेड़ महिने के अंदर यह साइटी मना देना एंटी रोमियों को तुतकाल रुप्स मजबूती से लागू कर देना और मौदी जी की जो गारंटी है जिसकी गाड़ी राजस्तान में घूम रही है कि हर ग अरिकाल में हुआ क्या आपस में लड़ते रहे विधायकों को खुश करने के लिए जो मांगा विधायकों ने वोई दे दिया जो मांगा आपने एक बार भी सोचा कि राजस्तान के हित्में जो फैसला हो रहा है उस टाइम तो आप मंत्री थे सरकार थी आपकी एक बार तो स दोस्ती मेरे अपने जिले से लेता हूं मेरे जिले के तीन टुगडे कर दीये तीन टुगडे कर दिये अब अभी तक यह नहीं पता कि अन member जाता है कलेक्टर से मिलने जाता है कोट पूतली खेरतल का कहा जाता है ये इतनी भारी परेशानी हो रही है उसका नुक्सान हम लोगों को खुराव रोज कहते हैं साब कुछ करो कुछ करो कुछ करो करें क्या आपका सारा बिगाड़ा हुआ काम उसको सुद्रे कैसे है थोड़ा तो उस टाइं ध्यान दे लेते क्या कर रहे हैं क्या करने जा रहे हैं आपका बोजा तो ढोना पड़ेगा कुछी राजस्तान चलाना है पर आपके ही विभाग के अंदर नगर पालिका बना दी सर्पंच को ठाके चेर्मेन बना दिया उस बिचारे के पास कुछ सादर नहीं न ईयो है न उसके पास में स्टाफ है न कुछ हो रहे है बना दिया जगे जगे कोल के खड़ी कर दी देली मुशीबते खड़ी हो रही है वहाँ जाके नगर परिषद बना दी नगर निगम बना दी पर कम से कम ये तो देखते कि इनकी चलेगी कैसे लोगों काम कैसे लिम्टेगा पंचाइस में किया खोल दी हाँ ताज्यब की बात एक तैसिल खोल दी एक तैसिल के अंदर दो दो तिन तिन तैसिलों का जवाब है जहां हमारे विपक्षियर नेता जी बैठे हैं इनका भी एक तैसिल मानन आती है उसके अंदर तैसिल दार कही अता पता नहीं होता पूछते रहे कि उस तैसिल में गया है उस ताइब बोलना चाहिए था कि हम कर क्या रहे हैं जब हमारे पास में ना तो स्टाफ है ना इंफ्रास्ट्रॉक्ट्रॉक्चर है ना हम उच्छ कुछ कर सकते हैं तो लोगों को कितनी बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है खोल दिया आप लोगों नेंगे इंग्लियम स्कूल महात्मा गांधी जी के नाम पर कहां गए पढ़ाने वाले कहां पढ़ने वाले क्या हाल हो रहा है इस स्कूलों का एक बार तो सोच थे हर चीज के अंदर केवल डेर्ड महीने में इतनी बड़ी उपलब्दियां एक मैं उनिस जी लीक्ते हैं या पन्रह सोला कितने खुले थे जोभी मुझे याद नहीं है खोई आरगर गे यह यह खैरी आज जाणनल Pता नि कैसे जीत कया सर्यए याद न ही है अब अइमर तो अब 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 अमर तो हो ही लिए अब अभु का क्या कर सकते है आँ उमर का है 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 वो टेक्निक मेरे पास नहीं जो आपके पास थी बाने सदे से रोज यह योग करते हैं इसलिए इनका दिमाग अच्छा चल रहा है तो इसलिए मैं तो आप से यही एक बात कहूंगा करो स्वागत मुक्वंत्री जी आई यहार सीबी लागो कराके लाएं ताली तो बजादो टोटास राजी ताली तो बजादो मेज तो थप थपादो पुस्तो थोड़ा लाज कर लो बहुत बड़ा इतियासिक फैसला के लिख आएं देड़ महीने में करेरो सुनने आगे वरना तुम ऐसे ही जाता बेकार का बेकार को जाता अरे मानी सदा आप बोल लिया बोलना जा रख जबेर खान जी कि आप जो और कहें तो थोड़ा ठीक रहेगा कुछ ना कुछ मुझे फाइदा ही मिलेगा पर जब धेड़ महीने में इतने काम हो सकते हैं तब लगा लो पांच साल में कितने काम होंगे सत्तागा के और एक जी निश्चित रूप सभय मानी विप्रक्ष के नेता जी मेरा आप सो अगरे है कि बहुत छोटी उमर में बहुत बड़ा पद मिला आपको और अभी तो आप बहुत आगे तक जाएंगे यह आज की बात करण सब के भागे में यह नहीं होता है पर हर मिनिट के अंदर वेल में आ जाना यह रिकोर्ड होता है इसका मैसेज कुस दिन बाद में नोटिंग की का मैसेज चला जाएगा यह तो नोटिंग की बात एक गंभीरता होती है मेरा इंका संबन्द है वो तो परिवारिक है पर पारिटी तो अलग अलग है सिद्धान तो अलग अलग है अच्छे काम के लिए मैं उनको एक जो मेरे दिमाग वाया वो अच्छी सला तो दे ही सकता हूँ माने सदस्य है किसी के भी भाश्यन में बीच में न बोले मैंने सिद्धान उस दिन बदले जब डोटाट डोटासराजी ने अपने महकमे में नकल कराई नकल कराके फिर चुपो गए तो मैंने का उस जड़ा जब अगर आप उस टाइम जो आज मुखमंतरी ने SIT बनाई इस तरह आप भी गटीत कर देते बहुत अपन पाक साथ थे कारवाई करने में क्या दिक्कत थी पर तब तो आप चुप रहेगे वो कर ले ना पाक साथ थे पाक साथ रहेंगे देखे अब कंटीलिय रगे बजे तो आपकी ये जाच की जब तक माननी अद्द्रक्ष महुद है ये जाच जब तक एक बार मगर हमाने मुखवंतर जी आपकी सारी जाच खोल जाए ति कमसे विदान सवाद सही चलती रहे आप जाच के डरके मारे हर मिनट में वहल मारे हो एक मिट भी काम नहीं करने दे रहे हूँ कोई बात ही नहीं है मुक्वंतर जी का अएरपॉट पर स्वाकत हो रहा है रास्ते पर स्वाकत हो रहा है आप यहां ला मचा रहे हूँ यह भी भासन नहीं है और और इसके दर क्या होता है आप बेखिए एक अरे पांच मिन्टे भाचनों चार बार खड़ेगो ठीक नहीं है इनका समय स्रीमी ते बैठाउंगा समय पूरा होने पर ये तो सरकार का विजन और मुझे तो ये ताज़ू बाता है इसका मनी ये नहीं नेता प्रती पक्ष है उसको आप इस तरह दबाते रहोगे अपने मेरे किंगित किया मैंने कोई दबने वाला हूँ नहीं मैं दबाऊंगा मैं एक बात और कहना चाहूँगा अरे भाई ये प्रत जोकी होगी तो आपका जोना है इन्होंने मेरा नाम लिया इसलिए मैं खड़ा हूँ अप तो इनको अध्यक्षा है इनको बोलने का यहां अधिकार नहीं आप इनको बोलने ही मत दिया करो नहीं देखे यहां जो सदन में आए इसलिए आपने बोलने की लिए पर मैं एक चीज़ का धन्यवाद आपको देना चाहूँगा कि माने मुखमंत्री जी आप सदन में आज पढ़ा रहे हैं पहली बात तो कम से कम कोई मुखमंत्री की तारिफ कर रहे हैं अरे रुको किर्पेन न करें अद्धे मेरा तो आप सब आग रहे हैं कि मुखमंत्री जी यहां सिर्फ कर घरेंस का रहता है पहला दुनिया का प्रधान मंत्री है जो एक गली तक पहुँचरा है, लोगों को एक गली तक पूछ रहा है का आपके क्या परिशानी है, आपका काना क्या रिजिस्टेशन हो आज निए ön आज तक किसी दुनिया के प्रधान मंत्री ने नहीं पूछा राम मंदिर बने तो आपको दिकत और आपको दिकत पर आप कम से कम अपने आचरण को इस तरह हला मचाने से जैसे मोदी जी के गारंटी है ना मेरी भी गारंटी एक लोग सवामे इससे वोट में फरक नी पड़ने वाला इससे लोग सवाम आप लोगों ने जो तै कर रखा है ना बिना बाद को वैल माके सोर मचा देना आपके दिमाग में किसी ने गलत चसमें चड़ा दिये कि चुनावत यही है इससे बड़ी है भासर जी का जो विजन यही है कि रजस्तान आगे बढ़े सरकार बड़ी सहे सरकार पार जिस साहथे काम करें सरकार तूर फैसले ले वह सब ले दिया और आगे लेते रहेंगे पर जाज जरूर कराएंगे मानेंगे नी जाज़ करा कर भिरा अब उससे जो जो घबरा रहे वो बार बार आते रहो जाज तो होनी है जल्दी खतम करिए आपके आदेश की पालना करूंगा इतना ही है कि इससे अच्छी सरकार बन नहीं सकती एक जो इससे अच्छा मंत्री मिनल मुख्वेंत्री जी आड़ोटा सारी जो मेरे मंत्री की बात कर रहा आप जितनी मन से शिफाइस कर दो उस दिर बन जाओंगो मैं करनी पड़ेगी मन से आप तो इसलिए आप से मेरा निवेदन है कि कुछ सिक्षा लो अच्छे उससे लो अपने करमों को भूलने की कोशिश करो सरकार का सहयोग करो जो आपके करम है जिसकी सजा मिल रही इससे ये सिक्षोग निश्चित रूप से आपको से गलतियां हुई है आपने पूरे राजस्तान को चर्मरा के रख दिया अरजक्त का महुल सा रस्टाचार का महुल सा किसी तरह की कोई वो नहीं थी हर विधाय को मुखवंत्री बना के बठा दिया था चाहे हर चीज के अं दिन घटनाएं घटती है ना जो नोजमान गुमरा होते बेरोजगार आदमी हमेशा गलत रास्ते बेजाएगा और उसका मुख्यकारने हमारे इंडस्ट्रिल एरिया के अंदर राजस्तान के जो बेरोजगारें उनको ये कहकर गेट से वापिस कर दिया जाता है वहा तो ये आपके कारीकाल में इस तरह का बातावन पर कर दिया जाता है कि आप लोकलो इसलिए आपको रास्ता नहीं मिलेगा जली मेरी मिलती है समफ करिए माने सदर से और आप से भी मानीए मक्वंत जी से भी कि इंडिस्चित रूप से आप बेरोजगारों के लिए लोकल इंडिस्टियों के अंदर रोजगार दिलाने का कोई नहीं रास्ता दूड़ना आरे जानाएं की तरस पह धन्शे श्री हरीश चोधरी अबी नहीं अबी नहीं बीच